हम एक टेलीस्कोपिक व्यू उनके नॉमिनेशन के ऊपर रखेंगे, क्योंकि जो खुलासा हम अभी करने वाले हैं वो बहुत गंभीर है। और ये सारे खुलासे कुछ तो हमने तथ्यों को मीडिया के माध्यम से, कुछ कोर्ट से और कुछ विसल ब्लोअर से लिए हैं और उसको कोलेट किया है जो एफिडेविट राहुल गांधी जी ने 2004 में, 2009 में और 2014 में भरे थे। This is about four ways through which Mister Rahul Gandhi has increased his assets. चार तरीकों से उन्होंने एसेट्स को बढ़ाया है। पाहवा के विषय में आपने देखा था कि land dealings, dubious land dealings हुई थी और पाहवा नामक व्यक्ति एच एल पाहवा, उसके विषय में हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था। दूसरा फार्म हाउस, इसमें राहुल गांधी और उनकी बहन श्रीमती प्रियंका वाड्रा दोनों संलिप्त हैं। उस विषय में बताया जाएगा कि किस प्रकार उनके फार्म हाउस से पूरी तरह से करप्शन चलता था। तीसरा यूनिटेक, एक ऐसी आ, कंपनी जिसका नाम टू जी स्कैम में आ चुका है, उस कंपनी के विषय में और वहां से कैसे पैसे कमाए गए हैं उसके विषय में बताया जाएगा। बैकऑप्स, लंदन में एक कंपनी थी जो 2004 में राहुल गांधी जी ने जिक्र किया था, वहां से किस प्रकार घपलती हुई है उस विषय में आपको बताया जाएगा। By and large it is profiteering from scams, dubious deals, links with arm dealers and hiding facts from election affidavits. और इतना आपको बता दें कि ये केवल और केवल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस एक कड़ी का हिस्सा है। We'll have a series of such press conferences because such is the volume of corruptions of Mister Rahul Gandhi. पहला, पाहवा वाले विषय में आपको पता था, इससे पहले मैं आपको बता दूं 2004 में राहुल गांधी जी के पास जो कुल एसेट था वो लगभग 50 लाख का था, 50 से 55 लाख का एसेट राहुल गांधी जी का था। 2009 में राहुल गांधी जी का 50 लाख से बढ़कर 2 करोड़ से ऊपर की एसेट होती है और 2014 में वो 9 करोड़ की एसेट बन जाती है। और राहुल गांधी जी कोई प्रोफेशनल नहीं है, कोई डॉक्टर, इंजीनियर, चार्टर्ड अकाउंटेंट इत्यादि नहीं है कि वो कोई फर्म चलाते हों। राहुल गांधी जी की जो भी अर्निंग है वो सिर्फ एमपी, सांसद की सैलरी के रूप में है, इसलिए अकाउंटेबिलिटी एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर है। एच एल पाहवा से, और इसमें मैं यह भी ऐड कर दूं कि 2011-12 में 155 करोड़ एसोसिएटेड जर्नल लिमिटेड का जो बकाया राहुल गांधी के पास था उन्होंने चुकाया नहीं था और इसलिए 100 करोड़ रुपए का इनकम टैक्स का नोटिस उनको और उनकी माताश्री आदरणीय सोनिया जी को सर्व हुआ है। यह भी आपको बता दें, यह सब छुपाया गया था। पाहवा वाले केस में, एच एल पाहवा वाले केस में किस प्रकार से CC Thampi, arms dealer Sanjay Bhandari, ये सारे लोग इन्वॉल्व थे। और इसमें एक छोटा सा मॉडस ऑपरेंडाई, मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा क्योंकि ये केस ऑलरेडी आपके पास है। मॉडस ऑपरेंडाई है लैंड डीलिंग्स में कि एक व्यक्ति है पावा जो कि एक डूबियस व्यक्ति है, उससे आप लैंड खरीदते हैं। कितने में खरीदते हैं? 20-25 लाख में लैंड खरीदते हैं। आप भी खरीदते हैं, अर्थात राहुल गांधी, प्रियंका जी भी खरीदती हैं, रॉबर्ट वाड्रा भी खरीदते हैं। और फिर ये क्या करते हैं, कुछ चंद महीनों के बाद उसी जमीन को जो पाहवा जी से खरीदी गई थी, पाहवा को ही बेच देते हैं करोड़ों में। लाखों में खरीदो, उसी जमीन को उसी व्यक्ति को करोड़ों में बेचो। ये भी अजीब डीलिंग है, आप देखिए। और पाहवा इस पूरे विषय के लिए पैसे जनरेट करोड़ों में बेचेंगे तो पाहवा को करोड़ों रुपए देने पड़ेंगे ना राहुल गांधी को, सोनिया जी को और आई मीन सोनिया जी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा को और प्रियंका जी को, तो कहां से देंगे? तो पाहवा पैसा लेता था सीसी थम्पी से, जिसके विषय में स्मृति ईरानी जी ने बताया था। सीसी थम्पी पैसा लेता था आर्म्स डीलर संजय भंडारी से। तो ये एक पूरा चेन था डूबियस लैंड डीलिंग की, इसके विषय में आपको पता है। अब आते हैं दूसरी कमाई, फार्म हाउस। फार्म हाउस की कमाई आप सुनिए जरा, आंख फटी की फटी रह जाएगी कि किस प्रकार से ये परिवार, ये एकमात्र ऐसा परिवार है मित्रों, कोई काम नहीं करती है ये परिवार, सूती कपड़े पहनते हैं, कोई काम नहीं करती है, मगर करोड़ों खरबों रुपए न जाने कहां से छप्पड़ फाड़ के इनके पास आ जाती है। कहां से आती है ये पैसे, ये खुलासा हम कर रहे हैं। एक फार्म हाउस है, कहां है ये फार्म हाउस? दिल्ली में। दिल्ली में कहां है? मेहरौली में है। कितना बड़ा है फार्म हाउस? चार दशमलव छह नौ एकड़, लगभग पांच एकड़ का ये फार्म हाउस है। और इस फार्म हाउस में कौन रहते हैं, कौन मालिक है फार्म हाउस के? राहुल जी और प्रियंका जी, भाई बहन दोनों इस पांच एकड़ के फार्म हाउस के मालिक है। और इस फार्म हाउस का नाम क्या है? <laughs> ये फार्म हाउस का नाम भी उन्होंने इंदिरा फार्म हाउस रखा है। मतलब उस फार्म हाउस, अपने घर का फार्म हाउस का नाम भी अपने परिवार के नाम पे रखा है, इंदिरा फार्म हाउस। और इस फार्म हाउस को 2013 में रेंट पे दिया जाता है। और रेंट पे किसको दिया जाता है? Financial technologies India limited FTIL को रेंट पे दिया जाता है। और ये जो रेंट पे दिया जाता है एफटीआईएल को, ये एफटीआईएल क्या है? एफटीआईएल एक ऐसी कंपनी है जो national spot exchange limited NSEL की फॉरवर्डिंग कंपनी है, सपोर्टिंग कंपनी है। ये एनएसईएल एक कंपनी है जिसको ये एफटीआईएल ये सपोर्ट करती है। एनएसईएल मैंने इसलिए कहा क्योंकि आप सबको याद होगा एनएसईएल एक बहुत बड़ा स्कैम हुआ था। आप सबको याद होगा 2013 के अंदर भगदड़ मची थी देश में एनएसईएल स्कैम के कारण, नेशनल स्पॉट एक्सचेंज लिमिटेड। अब ये एफटीआईएल को जो दिया गया, कितने में दिया गया किराए पे? भाई बहन ने कितने में किराए पे दिया?
6.7 lakh rupees per month, छह दशमलव सात लाख रुपया प्रति महीने के किराए पे दिया गया। और ऐसे नहीं कि किराए पे दे दिया तो प्रति महीने पैसे आएंगे, ऐसे नहीं है। उन्होंने कहा पैसे पहले सब डिपॉजिट कर दो और एक बड़ा रकम पहले डिपॉजिट कर दो। वो सबको अपने जैसे सोचते हैं कि तुम भाग जाओगे तो क्या होगा। तो इसलिए चालीस दशमलव दो शून्य लाख रुपए, forty point two zero lakh rupees was first deposited by cheque. Cheque के माध्यम से दो चेक दिए गए, बीस दशमलव दस लाख रुपए के दो दो चेक देके राहुल जी और प्रियंका जी को ये रकम एफटीआईएल ने डिपॉजिट कर दिया इंदिरा फार्म को कि हम इतना रकम आपको देते हैं और ये रकम इंटरेस्ट फ्री है। चालीस दशमलव दो शून्य लाख रुपए इंटरेस्ट फ्री हम आपके पास आपके घर में रख देते हैं ताकि आप उसमें से हर महीने लगभग सात लाख रुपए निकाल ले जो आपका रेंटल बनता है। ऐसा आपने कभी दुनिया में सुना है? एक फर्जी कंपनी जिसने एनएसईएल स्कैम किया, इतना बड़ा स्कैम हुआ, उसको रेंट दिया।